नमस्कार मेरे भाई और बहनों, आज हमारे पास एक प्रॉब्लम आई है। काफ़ी सारे मेरे भाई और काफ़ी सारी मेरी बहनों की ये प्रॉब्लम है। व्हाट्सअप चैट के अंदर एक एक्सपोर्ट चैट करने का ऑप्शन आता है, जो कि एक चैट के अंदर भी आता है, एक इसके अलावा व्हाट्सअप की सेटिंग के अंदर भी ये ऑप्शन मिलता है। तो काफ़ी सारे मेरे भाई और काफ़ी सारी मेरी बहन कंफ्यूजिंग ये होती है कि किसी आपके दोस्त की चैट जो डिलीट हो चुकी है वो भी एक्सपोर्ट होती है या नहीं होती है। आज की वीडियो के अंदर इसके बारे में बात करेंगे और ये वाला ऑप्शन व्हाट्सअप ने किस रीज़न से दे रखा है इसके बारे में बात करेंगे। अगर आपकी ये प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। इसके अलावा आपकी और कोई प्रॉब्लम है व्हाट्सअप के अंदर तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन किया हुआ है। इसके अलावा आपकी और कोई प्रॉब्लम है, आप मेरे साथ में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं, फेसबुक इंस्टाग्राम पे जाके मुझसे बात कर सकते हैं। अभी हम आज की जो प्रॉब्लम है उसका क्या सोल्यूशन है वो देख लेते हैं। तो आप किसी भी चैट में जाओगे, आपके किसी भी दोस्त की चैट में, तो वहाँ पे चैट एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन मिलता है, इंक्लूड मीडिया और विदाउट इंक्लूड मीडिया, दो ऑप्शन मिल जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा सारी जितनी भी व्हाट्सअप की चैट है वो भी एक्सपोर्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। आखिरकार ये ऑप्शन व्हाट्सअप ने किस रीज़न से दे रखा है, पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये वाला जो ऑप्शन होता है एक्सपोर्ट का मतलब होता है आप कोई भी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह पे भेजना है आपको, ठीक है। और आगे लिखा हुआ है एक्सपोर्ट चैट, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो भी चैट है आपने कर रखी है आपके दोस्त से, आपने आपके दोस्त ने कहीं पे भी कर रखी है, तो आपके दोस्त की चैट अगर और किसी दोस्त के पास में भेजनी है आपको तो पीडीएफ के अंदर भेज सकते हैं या फिर डायरेक्ट भेजने का ऑप्शन आता है वहाँ पे तो भेज सकते हैं। इंक्लूड मीडिया का मतलब ये होता है कि आपके जो फोटो वीडियो जो भी शेयर किए हैं आपके दोस्त ने या फिर आपने किए हैं, आप दिखाना चाहते हैं आपके दोस्त को कि मैंने ये चैट कर रखी है, तो आप उसको दिखा सकते हैं। सिर्फ यही होता है। आप किसी की चैट आपके दोस्त, आप दो दोस्त बात कर रहे हैं और तीसरे दोस्त को दिखाना चाहते हैं कि मैंने मेरे दोस्त से ये बात की है, तो उसको दिखाने के लिए ये बना रखा है। इसके अलावा आप जीमेल आईडी पे सेव भी कर सकते हैं इस तरीके से। और काफ़ी सारे मेरे भाई और काफ़ी सारी मेरी बहन ये सोचते हैं कि चैट एक्सपोर्ट जब हम करते हैं तो डिलीट मैसेज भी वापस आ जाते हैं इससे। तो मैं आपको बता दूं डिलीट मैसेज वापस नहीं आते इसमें। अगर आपके दोस्त ने डिलीट कर दिए मैसेज और आप यहाँ पे जाके चैट एक्सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं कि डिलीट मैसेज भी क्या पता आ जाए, तो ऐसा नहीं है। तो आई होप जो आपके दिमाग में जो क्वेश्चन था क्लियर हो चुका होगा। इसके अलावा आपके दिमाग में और कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप से रिलेटेड कुछ भी पूछ सकते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है। व्हाट्सअप चैट अगर आपकी डिलीट हो जाती है तो उसको रिकवर कैसे करें, अगर आपकी व्हाट्सअप चैट डिलीट हो गई है, आपके पास में बैकअप नहीं है तो उसको रिस्टोर कैसे करें, तो ये वाली वीडियो देखिए। और आपके पास में बैकअप है गूगल ड्राइव पे तो रिस्टोर कैसे करें आपकी चैट, तो ये वाली वीडियो देखिए। और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।